जो आज हम आपका हिंदी साहित्य में पाठ पंद्रह पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आ, मैं आपसे कुछ पूछती हूँ। जैसे मैंने बोला कि नौकर आपके घर में यदि कोई काम करने के लिए आता है, झाड़ू पोछा बर्तन या कुछ भी खेत में, तो आपको आप उसको क्या समझते हैं? आप लोगों को ऐसा लगता है ना कि ये क्या है, नौकर हमसे तुच्छ है, है ना? आप लोगों को उसके उनके प्रति हीन भावना आती है, है ना? आती है ना? लेकिन क्या है, गांधी जी जो थे क्या करते थे, उनको लगता था कि अपना छोटे से छोटा काम भी वो अपना आप क्या करते थे कि जिससे कि क्या है, किसी को आप नौकर ना समझे, है ना? वो भी क्या है, आपके भाई बहन के समान है, आप उनको अपना भाई बहन के समान समझे और किसी के प्रति हीन भावना न रखें। तो आपका जो ये पाठ है उसी पर आधारित है। पाठ का नाम है नौकर। तो अब सबसे पहले हम आपकी जो इसकी लेखिका है अनु बंदोपाध्याय, उसके बारे में जान लेते हैं। तो अनु बंदोपाध्याय का जन्म 1917 में और मृत्यु 2006 में हुई थी। स्वतंत्रता आंदोलन के साथ साथ सामाजिक कामों में भी गांधी जी के अभिन्न सहयोगी रही हैं। मतलब जो गांधी जी जब थे तो उनके साथ साथ उन्होंने जो जितने काम गांधी जी के साथ साथ करते, जो सामाजिक कार्य करते थे, उनके साथ वो उनका सहयोग करती थी। उन्होंने collected collected works of Mahatma Gandhi ji के संपादन के अलावा कस्तूरबा ट्रस्ट के साथ भी काम किया। बहुरूप गांधी जी में लेखिका ने गांधी जी की दिनचर्या के उन कार्यों को रोचकता से लिखा है जिन्हों जिन्होंने गांधी जी खुशी से क्या करते थे। गांधी जी केवल राष्ट्रपिता और स्वाधीनता के निर्माता ही नहीं थे, उनके जीवन में हर प्रसंग से सीखा जा सकता है। तो वो क्या थे, हमेशा गांधी जी के साथ रहा करती थी और उनकी जो दिनचर्या होती थी, सुबह से शाम तक जो काम क्या करते थे उनके बारे में वो क्या करती थी, गांधी जी के बारे में लिखा करती थी। और गांधी जी की जो दिनचर्या होती थी उनसे हर चीज़ मतलब कुछ ना कुछ सीखने को मिला करता था लोगों को। अब हम आपका पाठ पढ़ते हैं। आश्रम में गांधी जी कई ऐसे काम करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते हैं। आ, तो मतलब उन्होंने क्या कहा, जो उनका जो गांधी जी का जो आश्रम था साबरमती आश्रम है ना, तो उसमें क्या कहते गांधी जी ऐसे कई काम होते थे जिन्हें क्या करते थे आमतौर पर हम लोग क्या करते हैं, नौकर चाकर से कराते हैं। तो जिस ज़माने में बैरिस्ट्री से हज़ारों रुपए कमा कमाते थे उस समय भी वे प्रतिदिन सुबह अपने हाथ से चक्की पर आटा पिसा करते थे। तो उन्होंने बताया, जो लेखिका थी उन्होंने बताया कि गांधी जी क्या था, जिस ज़माने में वो बैरिस्ट्री जो वकालत थी, वकील थे वो, तो हज़ारों रुपए कमाते थे, लेकिन उस दिन उस समय भी वो क्या करते थे, प्रतिदिन सुबह हाथ से क्या करते थे, चक्की पर आटा पिसा करते थे। हाथ की जो चक्की होती है ना, उससे आटा पिसा करते थे। चक्की चलाने में कस्तूरबा और उनके लड़के भी हाथ बटाते थे। तो कस्तूरबा कौन थी, गांधी जी की पत्नी थी। तो उनका जो चक्की चलाने का काम होता था उसमें कौन, उनकी पत्नी और उनके जो बेटे थे वो भी उनका उस काम में चक्की पीसने में हाथ बटाया करते थे। इस प्रकार घर में रोटी बनाने के लिए महीन या मोटा आटा वे खुद पीस लेते थे। मतलब वो ऐसा नहीं करते थे कि कहीं पीसने दें या किसको पिसाए, किसी नौकर से भी पिसा सकते थे, लेकिन वो क्या करते थे, जैसा उन्हें आटा चाहिए होता था, जैसे बारीक आटा या मोटा आटा, तो वो अपना खुद ही पीस लिया करते थे।
साबरमती आश्रम में गांधी जी ने पिसाई का काम जारी रखा और जब वो वहाँ पर से अपनी बैरिस्ट्री की नौकरी छोड़कर कहाँ गए, आश्रम में आ गए, तो वहाँ पर भी उन्होंने अपनी जो आटा पीसने का जो काम था वो भी उन्होंने जारी रखा। वह चक्की को ठीक करने में भी कभी कभी घंटों मेहनत करते थे और जब चक्की कभी ख़राब हो जाती थी, है ना, तो वो क्या करते थे, घंटों उसको ठीक करने में भी समय व्यतीत करते थे। एक बार एक कार्यकर्ता ने कहा कि आश्रम में आटा कम पड़ गया है, तो जो उनके जो वर्कर थे वहाँ पे काम करने वाले आश्रम में, तो उन्होंने गांधी जी को बताया हुआ कि क्या हो गया, आटा कम पड़ गया। तो आटा पिसवाने में हाथ बटाने के लिए गांधी जी फ़ौरन उठ खड़े हुए। और गांधी जी क्या हुआ, मतलब ये नहीं कहा कि आप लोग पीस लो या किसी को बुला लो, तो गांधी जी स्वयं आटा पीसने के लिए वहाँ पर तैयार होकर जाने लगे। और गेहूँ पिसाने से, पीसने से पहले उन्हें बीनकर साफ करने पर वह जोर देते थे। मतलब गांधी जी को क्या था, साफ सफाई पर भी वो बहुत ज़्यादा ध्यान दिया करते थे। तो वो जो गेहूँ को जब पीसते थे तो उसे साफ करने के लिए वो कहते थे कि पहले साफ करो तब आप उसको पीसना। कौपिनधारी इस महान व्यक्ति को अनाज बीनते देख उनसे मिलने वाले लोग हैरत में पड़ जाते थे। कौपिनधारी मीन्स जो धोती पहनते हैं ना, लुंगी जिसे बोलते हैं, है ना, जो एक तरह की धोती होती है, पहनने का जो ढंग होता है उसे बोलते हैं कौपिनधारी। तो मतलब गांधी जी हमेशा धोती पहनते थे, तो उन महान व्यक्ति को जो बाहर से लोग आते थे, बड़े बड़े लोग गांधी जी से मिलने, तो उन्हें अनाज में जो होता था कंकड़ पत्थर निकालते हुए देखकर वो लोग हैरत में पड़ जाते थे कि इतने बड़ा व्यक्ति इस तरह के काम कर रहा है। बाहरी लोगों के सामने शारीरिक मेहनत का काम करते गांधी जी को शर्म नहीं लगती थी। उन्होंने, और जो बाहर से कोई लोग भी आते थे तो उन्हें कोई शर्म नहीं लगती थी कि मैं अपना काम कर रहा हूँ, कोई भी काम करना होता था वो अपना काम करते रहते थे। उन्हें कोई शर्म नहीं लगती थी कि मैं कोई काम कर रहा हूँ, छोटा बड़ा कोई भी काम होता था वो स्वयं करते थे। एक बार उनके पास कॉलेज के कई छात्र मिलने आए। उनको अंग्रेजी भाषा के अपने ज्ञान का बड़ा गर्व था। गांधी जी से बातचीत के अंत में वे बोले, बापू यदि मैं आपकी कोई सेवा कर सकूँ तो कृपया मुझे अवश्य बताएँ। तो क्या हुआ, एक बार गांधी जी के पास कौन आया? तो उनके पास जब कॉलेज के कई कई छात्र मिलने के लिए आए तो उनको क्या था, अपनी जो अच्छे स्कूल कॉलेज में पढ़ते होंगे तो उन्हें क्या था, अपनी अंग्रेजी पर बहुत ज़्यादा घमंड था, ज्ञान था कि हम बस पढ़े लिखे हैं, बस हमसे ज़्यादा पढ़ा लिखा कोई नहीं है। तो गांधी जी से बातचीत करके अंत में उन्होंने बोला कि बापू यदि आपकी कोई, हम आपकी कोई सेवा कर सकता हूँ तो कृपया आप मुझे बताना, अपना कोई काम आपके काम आ सकूँ। तो उन्हें आशा थी कि बापू उन्हें कुछ पढ़ने लिखने का काम देंगे, क्योंकि वो कॉलेज के छात्र थे। उन्हें लगा कि गांधी जी क्या देंगे, हमें पढ़ने लिखने का कोई काम देंगे। और गांधी जी ने क्या उनके मन की बात ताड़ ली थी, मतलब उन्हें समझ में आ गया था, ताड़ ली थी मतलब उन्होंने अनुमान लगा लिया था कि ये क्या है, अपने आप को मतलब बहुत पढ़ा लिखा समझ रहे। और बोले, अगर आपके पास समय हो तो इस थाली के गेहूँ बीन डालिए। तो उन्होंने क्या कहा, तो समझ गए थे कि अपने पढ़ाई पे घमंड कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा ठीक है, आपके पास समय है तो आप ऐसा कीजिए, जो इस थाली में जो गेहूँ रखी है इनको साफ कर डालिए।
आगंतुक बड़ी मुश्किल में पड़ गए, लेकिन अब तो कोई चारा नहीं था। एक घंटे तक गेहूँ बीनने के बाद वह थक गए और गांधी जी से विदा मांगकर चल दिए। और आगंतुक मैंने क्या होता है, जो क्या आने वाले जो मेहमान थे वो लोग, उनको मुश्किल में डाल गया कि गांधी जी ने क्या काम दे दिया हमें। तो उन्होंने कहा ठीक है, अब तो कोई चारा ही नहीं था उनके पास। तो उन्होंने कहा कि फिर उन्होंने गांधी जी से थाली ली, एक घंटे तक उसमें से गेहूँ को साफ करा और फिर वो थक गए, शर्मिंदा भी हो गए, समझ में आ गया उन्हें, और फिर वो गांधी जी से विदा लेकर वहाँ पर से चल दिए। कुछ वर्षों तक गांधी ने आश्रम के भंडार का काम संभालने में मदद दी। सवेरे की प्रार्थना के बाद वे रसोई घर में जाकर सब्जियाँ छीलते। रसोई घर या भंडारे में अगर वे कहीं गंदगी या मकड़ी का जाला पाते तो अपने साथियों को आड़े हाथों लेते थे। तो गांधी जी ने फिर क्या कुछ वर्षों तक, कुछ कुछ सालों तक गांधी जी ने ऐसा करा, आश्रम में जो खाना बनता है ना, भंडारे का जो जहाँ पे राशन पानी रखा जाता है, वहाँ का काम भी संभालने में लोगों की मदद करी। और वो क्या करते, सवेरे उठ के करते, प्रार्थना करने के बाद कहाँ जाते थे, रसोई घर में जाकर लोगों की जो उनके साथ कार्यकर्ता होते थे उनके साथ बैठकर सब्जियाँ छीला करते थे। और रसोई घर भंडार घर में यदि वो क्या करते देखते थे, कहीं गंदगी मकड़ी का जाला देखते थे, तो वो क्या करते थे, अपने जो उनके जो कार्यकर्ता थे उनको डांटते थे, उन्हें आड़े हाथों लेते थे कि आपने सफाई क्यों नहीं करेगी, खाने में की चीज़ों में तो सफाई होनी चाहिए। तो वो उनको डांटते थे कि इस तरह की गंदगी नहीं होनी चाहिए। उन्हें सब्जी, फल और अनाज के पौष्टिक गुणों का ज्ञान था। यहाँ तक कि उन्हें क्या था कि कौन सी सब्जी खानी चाहिए, कौन से फल खाना चाहिए, इनके फलों से हमें क्या-क्या पौष्टिकता मिलती है, उनको सब उन चीज़ों का गांधी जी को ज्ञान था। एक बार एक आश्रम, आश्रमवासी ने बिना धोए आलू काट दिए। गांधी ने उसे समझाया कि आलू और नींबू को बिना धोए नहीं काटना चाहिए। एक बार एक आश्रमवासी को कुछ ऐसे केले दिए जिनके छिलकों पर काले चकत्ते पड़ गए थे। तो गांधी जी ने एक बार क्या हुआ, आश्रमवासी ने क्या करा, तो उन्होंने आलू छीले और आलू में सॉरी आलू को बिना धोए क्या हुआ, सब्जी में डाल दिए। और फिर गांधी जी ने देख लिया उसको, तो गांधी जी ने उसको समझाया कि आपको आलू और जो नींबू है बिना धोए नहीं काटने चाहिए, है ना। फिर एक बार आश्रमवासी जो था उसको खाने के लिए कैसे केले दिए जिसमें होता है ना जब काले काले से धब्बे पड़ जाते, छिलके के ऊपर काले चकत्ते पड़ जाते, तो उसे बहुत बुरा लगा कि उसने कहा गांधी जी ने मुझे क्या सड़े हुए केले खाने को दे दिए। तब गांधी जी ने उसे समझाया कि ये जल्द जल्दी पच जाते हैं और तुम्हारे सॉरी और तुम्हें खास तौर पर इसलिए दिए गए हैं कि तुम्हारा हाजमा कमज़ोर है। तो उन्होंने फिर गांधी जी से बहुत बुरा लगा कि गांधी जी ने तो मुझे सड़े हुए गले हुए केले खाने को दे दिए। तो उन्होंने गांधी जी ने उसको समझाया कि आप इस तरह के काम ना करें, मतलब आपको इसमें से वो नहीं मैंने इसलिए दिए क्योंकि आपका जो खाने के जो डाइजेशन है आपका, तो क्या है, पाचन हाजमा क्या है आपका ख़राब है, कमज़ोर है, तो इसलिए मैंने आपको दिए जिससे कि ये जल्दी से पच जाए।
गांधी आश्रम वासियों को अक्सर स्वयं भोजन परोसते थे। इस कारण वे बेचारे बेस्वाद और उबली हुई चीज़ों के विरुद्ध कुछ कह भी नहीं पाते थे। और गांधी जी क्या करते थे, वो हमेशा क्या करते थे, कम तेल वाले, बिना नमक, कम नमक मिर्च वाला खाना क्या करते थे, बनाया करते थे आश्रम में। और कई बार ऐसा होता था कि गांधी जी अब वो जो खाना था स्वयं लोगों को आश्रम में परोसते थे। तो क्या थे वो बेचारे जो लोग होते थे खाना खाने वाले, तो वो बिना स्वाद का जो उबला हुआ खाना होता था उसके बारे में कुछ भी नहीं कह सकते थे और वो चुपचाप उस खाने को खा लिया करते थे। दक्षिण अफ्रीका की एक जेल में वे सैकड़ों कैदियों को एक को दिन में दो बार भोजन परोसने का कार्य कर चुके थे। तो उन्होंने कहा कि एक बार क्या हुआ, दक्षिण अफ्रीका के एक जेल में क्या हुआ कि वो सैकड़ों कैदियों को, है ना, वो बहुत सारे कैदियों को दिन में दो बार भोजन परोसने का भी काम कर चुके थे। मतलब उन्हें कोई भी काम होता था तो वो कर लिया करते थे। मतलब तो उसने क्या करा कि कैदियों को कि जेल में क्या करते थे, खाना भी परोस दिया करते थे। तो आश्रम का एक नियम यह भी था कि वे सब लोगों को अपने बर्तन खुद साफ करें। तो उन्होंने एक नियम बना रखा था कि सब अपना अपना काम स्वयं करा करेंगे। तो वो क्या करते थे, एक नियम था कि वो अपने बर्तन भी खुद साफ करें। रसोई के बर्तन बारी बारी से कुछ लोग दल बदल कर धोते थे। तो अपने जो रसोई के जो है उनको उन ग्रुप बना रखा था, एक बार एक ग्रुप धोता था, मतलब दल बना कर धोते थे, तो एक ग्रुप करता फिर दूसरा दल, तो इस तरह से वो काम किया करते थे। एक दिन गांधी जी ने बड़े बड़े पतीलों को खुद साफ करने का काम अपने ऊपर ले लिया। इन पतीलों की पेंदी में खूब कालिक लगी थी। राख भरे हाथों से वह एक पतीले को खूब जोर जोर से रगड़ने में लगे हुए थे कि तभी कस्तूरबा वहाँ आ गई। तो उन्होंने क्या करा, तो वो एक बार गांधी जी ने कहा, जो जो पहले चूल्हे में खाना बनता था, तो उन्होंने क्या करा कि वो पतीले क्या हो जाते थे, जब चूल्हा लगता है तो नीचे से काले हो जाते हैं ना, तो उन्होंने गांधी जी ने कहा कि अब ये पतीले मैं साफ़ करूँगा। तो वो क्या उन काली भरे राख भरे उनसे खूब जोर जोर से उन्हें रगड़ रहे थे। इतने में क्या हुआ कि कस्तूरबा जो उनकी वाइफ थी, पत्नी, वो वहाँ पर आ गई। तो उन्होंने पीतल को, पतीले को पकड़ लिया और बोली, यह काम आपका नहीं है, इसे करने और बहुत से लोग हैं। उसने कहा, तो उनकी वाइफ थी, उन्होंने कहा कि आप इतने बड़े व्यक्ति हो तो ये काम आपका नहीं है, इस काम को करने के लिए क्या और लोग भी हैं, है ना। तो गांधी जी को लगा कि उनकी बात मान लेने में ही बुद्धिमानी है और वे चुपचाप कस्तूरबा को उन बर्तनों की सफाई सफाई सौंप कर चले आए। तो उन्होंने कहा कि अब उनसे कौन बहस करे अपनी वाइफ से। उन्होंने कहा कि ठीक है, इससे बहस करना बेकार है। तो उन्होंने चुपचाप उनकी बात मानी और वो बर्तन कस्तूरबा जी को देकर वहाँ से वो चले गए। बर्तन एकदम चमकते ना हो तब गांधी जी को संतोष नहीं होता था और गांधी जी साफ सफाई का बहुत ध्यान रखते थे। और यदि कोई बर्तन साफ ना हो तो उन्हें क्या होता था, संतोष नहीं मिलता था कि ये बर्तन बिल्कुल भी साफ सुथरे नहीं है। तो एक बार जेल में उनको जो मददगार दिया गया था उनके काम में से सॉरी असंतुष्ट होकर उन्होंने बताया कि वे खुद कैसे लोहे के बर्तनों को भी मांज कर चांदी सा चमका सकते थे। तो एक बार क्या हुआ, गांधी जी को जो उनके साथ एक कार्यकर्ता दिया गया था तो उनसे वो उसके काम से खुश नहीं थे। तो उन्होंने उसको समझाया कि वे खुद किस तरह से लोहे के बर्तनों को चांदी सा चमका सकते हैं।
जब आश्रम का निर्माण हो रहा था, उस समय वहाँ आने वाले कुछ मेहमानों को तंबुओं में सोना पड़ता था। एक नवागत को पता नहीं था कि अपना बिस्तर कहाँ रखना चाहिए, इसलिए उसने बिस्तर को लपेट कर रख दिया और वह पता लगाने गया कि उसे कहाँ रखना है। तो एक बार क्या आश्रम का जो बन रहा था, आश्रम निर्माण हो रहा था उसका तो वहाँ पे कुछ, वहाँ पे क्या है, आने वाले कुछ मेहमानों को कहाँ पे ठहरा गया, जब आश्रम तो बन रहा था तो जो कपड़े के जो तंबू होते हैं ना बने हुए तो उसमें उनको सोना पड़ता था, वहाँ पे रहते थे वो लोग। तो एक नया मेहमान आया था तो उसको नहीं पता था कि वो बिस्तर कहाँ पर रखने चाहिए, इसलिए उसने अपना बिस्तर लपेटा और वो पूछने के लिए चला गया कि, कि बिस्तर कहाँ रखने हैं। तो उसने लौटते समय देखा कि गांधी खुद उस उसका बिस्तर कंधे पर उठाए रखने चले जा रहे हैं। और जब गांधी जी आए होंगे वहाँ पे घूमते घूमते, उन्होंने देखा होगा कि यहाँ पर बिस्तर रखा है किसी का, और उन्होंने उसको बिस्तर को उठाया और अपने कंधे पर जहाँ पर रखते होंगे सारे बिस्तर, वहाँ पर रखने के लिए चले जा रहे हैं। आश्रम के के लिए बाहर बने कुएँ से पानी खींचने का काम भी वे रोज करते थे। और उनका काम क्या था, आश्रम के बाहर एक कुआँ बना रखा था उन्होंने, उस कुएँ से भी वो पानी खींचने का काम भी अपना आप करते थे। एक दिन गांधी जी कुछ अस्वस्थ थे और चक्की पर आटा पीसने के काम में हिस्सा बांट चु, बटा चुके थे। उनके साथ उनके एक साथी ने उन्हें थकावट से बचाने के लिए अन्य आश्रमवासियों की सहायता से सभी छोट, छोटे बड़े बर्तनों में पानी भर डाला। गांधी गांधी को यह बात पसंद नहीं आई, मन में कुछ ठेस भी लगी। और तो एक बार क्या हुआ, तो गांधी जी का थोड़ी तबीयत खराब रही होगी, तो वो उन्होंने क्या करा, तो आटा तो वो पीस चुके थे, रोज़ पे चक्की पे आटा पीसते थे, वो काम कर चुके थे। तो जो आश्रमवासी था उसे लगा कि गांधी जी आज थोड़े अस्वस्थ हैं, बीमार हैं, तो उन्होंने कहा कि आज गांधी जी का जो काम है पानी भरने का हम कर लेते हैं। उन्होंने सब आश्रमवासियों के साथ मिलकर जितने बर्तन थे वो सारे पानी भर डाले। तो गांधी जी को ये बात पसंद नहीं आई कि भाई मेरा काम इन लोगों ने क्यों करा, मतलब इन्हें लगता है कि मैं कोई काम नहीं कर सकता, मैं बीमार हूँ। तो उनको मन में ठेस लग गई, उसको उनको बुरा लगा। तो उन्होंने अपने, उन्होंने बच्चों के नहाने का एक टब उठा लिया और कुएँ से उसमें पानी भरकर टब को सिर पर रखकर, सॉरी सिर पर उठाकर आश्रम में ले आए। बेचारे कार्यकर्ता को बहुत पछतावा हुआ। और जब उन्होंने गांधी जी को अपना काम, जब उन्होंने कह रखा था कि मेरा काम कोई नहीं करेगा, मैं अपना काम स्वयं करूँगा, तो जब गांधी जी ने देखा कि उन्होंने सब काम कर, तो उन्होंने बच्चों का जो नहाने का टब था उठाया, कुएँ से पानी भरा, अपने सिर पर रखकर लेकर आ गए। तो बेचारे जो कार्यकर्ता था उसको अपने गलती का एहसास हो गया कि भाई गांधी जी को अब इतना बड़ा टब भर के लेकर आना पड़ रहा है, तो उसे अपने काम से बहुत पछतावा हुआ। शरीर में जब तक बिल्कुल लाचारी ना हो तब तक गांधी को यह बात बिल्कुल पसंद नहीं थी कि महात्मा या बूढ़े होने के कारण उनको अपने हिस्से का दैनिक शारीरिक श्रम ना करना पड़े। तो उनको क्या था, उनको ऐसा लगता था कि जब तक वो बिस्तर से इतने बीमार हों कि जो बिस्तर से ना उठ सके तब तक उन्हें ये पसंद नहीं था कि कोई उनका काम करता हो, ये ना समझे कि ये बूढ़ा हो गया और यह महात्मा है तो इनके हिस्से का जो काम है कोई और कर ले, तो उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था। उनमें हर प्रकार का काम करने की अद्भुत क्षमता और शक्ति थी। और गांधी जी में मतलब कोई भी काम हो, हर काम को करने के अंदर उनके अंदर क्या थी, अद्भुत क्षमता, विचित्र तरह का एक क्षमता थी, है ना, और शक्ति थी। वे थकान का नाम भी नहीं जानते थे और गांधी जी को थकान नाम के तो वो जानते ही नहीं थे कि थकान किसे कहते हैं।
दक्षिण अफ्रीका में बोअर युद्ध के दौरान उन्होंने घायलों को स्ट्रेचर पर लादकर एक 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 दिन में 25-25 मील तक ढोया। तो एक बार जब क्या दक्षिण अफ्रीका का कोई युद्ध हुआ होगा वो बोअर वाला तो उन्होंने तो जो घायल जो थे उनको स्ट्रेचर पर लेटाकर 25-25 मील तक उनको ले जाकर ढोया उन्हें। वहाँ पर जहाँ हॉस्पिटल रहा वहाँ तक पहुँचाया होगा। वह मीलों पैदल चल सकते थे। गांधी जी को मतलब पैदल चलने की इतनी आदत थी कि वो मीलों पैदल चल सकते थे, उन्हें कोई थकान नहीं लगती थी। दक्षिण अफ्रीका में जब वे टॉल स्टाइट बाड़ी में रहते थे, तब पास के शहर में कोई काम न होने पर दिन में अक्सर बयालीस मील तक पैदल चलते थे। और वो क्या करते थे? जब वो दक्षिण अफ्रीका के टॉलस्टॉय में रहते थे तो वहाँ क्या करते थे, कोई काम ना होने पर वो क्या करते, दिन में अक्सर बयालीस मील तक पैदल चला करते थे। इसके लिए वे घर में बना कुछ नाश्ता साथ लेकर सुबह दो बजे ही निकल पड़ते थे। शहर में खरीदारी करते और शाम होते होते वापस फार्म पर लौट आते थे। उनके अन्य साथी भी इसी, भी उनके इस उदाहरण का खुशी खुशी अनुकरण करते थे। तो गांधी जी क्या करते थे, सुबह उठते थे दो बजे और सुबह दो बजे उठ के ही वो क्या करते थे, शहर में जो सामान लेने जाना पड़ता था वो पैदल ही चलते थे और वहाँ पहुँच कर और शाम होते होते अपने वापस फार्म पर वापस आ जाते थे। तो उनके जो साथी थे वो भी उनको देखा सीखी कि ये इतना चल सकते तो हम क्यों नहीं, वो भी खुशी खुशी उन्हीं का अनुकरण करते थे। एक बार किसी तालाब की भराई भराई का काम चल रहा था जिसमें गांधी के साथी लग, सॉरी, साथी लगे हुए थे। एक सुबह काम खत्म करने पर वे लोग फावड़े, कुदाल और टोकरियाँ लिए जब वापस लौटे तो देखते हैं कि गांधी ने उनके लिए तस्तरियों में नाश्ते के लिए फल आदि तैयार कर रखे हैं। तो एक बार क्या हुआ, उनके तालाब का काम चल रहा था, भराई का काम चल रहा था, तो गांधी जी के जो साथी थे सुबह जाते थे काम करने के लिए, तो उन्होंने जैसे ही काम करके अपना सामान लेकर, कुदाली फावड़ा लेकर वापस आए तो देखा कि तो गांधी जी ने तस्तरियों में उनके लिए फल काट कर रखे हुए थे। एक साथी ने पूछा, आपने हम लोगों के लिए यह सब कष्ट क्यों किया? क्या यह उचित है कि हम आपसे सेवा कराएँ? गांधी जी गांधी जी ने मुस्कुराकर उत्तर दिया, क्यों नहीं, मैं जानता था कि तुम लोग थके मांदे लौटोगे, तुम्हारा नाश्ता तैयार करने के लिए मेरे पास खाली समय था। तो उन्होंने जो उनके जो साथी थे उन्होंने बोला कि आप क्यों हमारा इस तरह से हमारे लिए खाना नाश्ता बनाया, आप तो इतने बड़े व्यक्ति हैं, हम अपना काम स्वयं कर लेते। तो उन्होंने कहा, मुझे मालूम था कि आप लोग क्या होगे, थके हारे आओगे और मैं आपका काम, आपकी जो सेवाएँ हैं तो मैं भी कर सकता हूँ आपको, मतलब जब मैं घर में यहाँ पे फालतू बैठा हूँ तो मैं आपको इतना कर, इतना तो कर सकता हूँ कि आपके लिए नाश्ता तैयार कर सकता था। दक्षिण अफ्रीका में रहने वाले भारतीयों के जाने माने नेता के रूप में गांधी भारतीय प्रवासियों की मांगों को ब्रिटिश सरकार के सामने रखने के लिए एक बार लंदन गए। तो दक्षिण अफ्रीका के जो रहने वाले जो भारतीय थे, है ना, जाने माने नेता के रूप में गांधी जी कहाँ गए? भारतीय प्रवासियों की जो मांग थी ब्रिटिश सरकार के सामने रखने के लिए गए। कहाँ गए? लंदन गए। वहाँ उन्होंने भारतीय छात्रों ने एक शाकाहारी भोजन, भोज में निमंत्रित किया। तो वहाँ के जो भारतीय जो छात्र थे उन्होंने गांधी जी को खाने पर बुलाया, है ना। छात्रों ने इस अवसर के लिए स्वयं ही शाकाहारी भोजन तैयार करने का निश्चय किया। तो उन जो छात्र थे उन्होंने कहा कि हम गांधी जी के लिए स्वयं ही शाकाहारी भोजन तैयार करा करेंगे।
तीसरे पहर दो बजे एक दुबला पतला और छहरा आदमी आकर उनमें शामिल हो गया और तस्तरियाँ धोने, सब्जी साफ करने और अन्य छुटपुट काम करने में उनकी मदद करने लगा। बाद में छात्रों का नेता वहाँ आया तो क्या देखता है कि वह दुबला पतला आदमी और कोई नहीं, उस शाम को भोज में निमंत्रित उनके सम्मानित अतिथि गांधी जी थे। तो उन्होंने कहा कि अपना जो खाना था उनको भोजन पे बुलाया था उन लोगों ने, तो वो लोग उन्होंने कहा हम स्वयं बनाएँगे। तो जब वो खाने की मतलब बनाने की कोशिश कर रहे थे तो इतने में क्या हुआ कि वहाँ पर एक दुबला पतला को चेहरा बदन का एक व्यक्ति आ गया और वो उन बच्चों के साथ काम करने लग गया, छात्राओं के साथ काम करने लग गया, कहीं सब्जी काटना, कहीं बर्तन धोना, छोटे मोटे काम करने में मदद करने लगा। तो उनको तो मालूम नहीं था कि ये व्यक्ति कौन है औरों को, जो वहाँ उनका जो छात्रों का जो बड़ा नेता था तो उसको उसने देखा कि ये क्या, ये दुबला व्यक्ति तो कोई भी नहीं है, बल्कि कौन है, गांधी जी है, जिन्हें शाम को उन्होंने खाने पर बुलाया था। गांधी जी दूसरों से काम लेने में बहुत सख्त थे, लेकिन अपने लिए दूसरों से काम करवाना उन्हें नापसंद था। तो गांधी जी दूसरों से काम लेने में क्या थे, बहुत सख्त थे कि मतलब काम करो, मतलब मेहनत से काम करो, मतलब कोई टाल टुलाई नहीं चाहिए, बिल्कुल भी मेहनत से काम करो। पर लेकिन गांधी जी अपना काम करने में अपना मतलब अपने लिए नहीं बोलते थे कि मेरा काम कर लो, है ना, उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था कोई उनका काम करे, वो अपना काम स्वयं करते थे। एक बार एक राजनीतिक सम्मेलन में गांधी जी जब अपने डेरे पर लौटे तो रात हो गई। सोने से पहले वे अपने कमरे का फर्श बुहार रहे थे। तो क्या हुआ कि एक बार क्या किसी राजनीतिक सम्मेलन में गांधी जी गए होंगे और जब अपने जहाँ पर रहने का जगह थी वहाँ पर लौटे तो रात हो गई थी। तो सोने से पहले उन्होंने अपने कमरे का फर्श बुहारना मतलब साफ कर रहे थे। उस समय रात के दस बजे थे और रात के दस बजे मतलब ऐसे नहीं कि वहाँ से थक हार के आए तो सो जाऊँ, नहीं, तो उन्होंने क्या करा, अपना जो फर्श था उसको वो साफ कर रहे थे। एक कार्यकर्ता ने दौड़कर गांधी के हाथ से बुहारी ले ली और उसने क्या करा, जैसे उसने देखा कि गांधी जी क्या कर रहे हैं, झाड़ू लगा रहे हैं, तो उन्होंने फटाफट से गांधी जी से वो हाथ से उनकी बुहारी ले ली। जब गांधी जी गाँव का दौरा कर रहे होते उस समय रात को यदि लिखते समय लालटेन का तेल खत्म हो जाता तो वे चंद्रमा की रोशनी में ही पत्र पूरा कर लेना ज़्यादा पसंद करते थे, लेकिन सोते हुए अपने किसी थके हुए साथी को नहीं जगाते थे। तो उन्होंने का क्या था, गांधी जी जब दौरों पे जाते थे तो कई बार होता था कि उस टाइम पे लाइट नहीं थी तो वो लालटेन पे काम करते होंगे जहाँ जहाँ रहते होंगे, तो वो क्या करते थे कि वो लालटेन में तेल खत्म और चाँद की रोशनी पे बैठ के अपना जो पत्र लिखना का काम होता था, जो भी काम होता था उनको पसंद कर लेते थे, लेकिन वो किसी भी सोए हुए अपने थके हुए हारी जो साथी था उनको नहीं उठाते थे, है ना। नोआखाली पद यात्रा के समय गांधी ने अपने तो अपना ये तो करते थे, तो उसने कहा गांधी जी क्या करते, नोआखाली पदयात्रा के समय गांधी जी अपने शिविर में केवल दो व्यक्तियों को ही रहने की अनुमति देते थे। इन दोनों को यह नहीं मालूम था कि खाकरा कैसे बनाया जाता है। इस पर गांधी जी स्वयं रसोई में जा बैठे और निपुण रसोई की तरह उन्होंने खाकरा बनाने की विधि बताई। उस समय गांधी की अवस्था अठहत्तर वर्ष थी। तो उनके जो साथ के जो साथी थे तो उन्होंने तो गांधी जी के जो वहाँ पर रहते थे तो उनके जो साथ में जो दो साथी रहते थे वह केवल तो उन दोनों को नहीं मालूम था कि खाकरा खाकरा क्या होता है, एक गुजराती व्यंजन होता है। तो उन्हें नहीं मालूम था कि किस तरह से बनाया जाता है। तो गांधी जी स्वयं रसोई में गए और निपुण रसोई निपुण रसोई की तरह बैठकर उन्हें खाकरा बनाने की उन्हें विधि बताई। उस समय की गांधी जी की अवस्था कितनी थी? अठहत्तर वर्ष की थी, है ना। इतने बुज़ुर्ग होने के बावजूद भी अपना काम वो स्वयं क्या करते थे। गांधी को बच्चों में बहुत प्रेम था, है ना। गांधी जी को बच्चों से बहुत ज़्यादा प्रेम था। वे अपने बच्चों के जन्म के दो माह बाद उन्होंने कभी किसी दाई को अपने बच्चे की देखभाल के लिए नहीं रखा। वे मानते थे कि बच्चों के विकास के लिए माँ बाप का प्यार और उसकी देखभाल अनिवार्य है। तो गांधी जी के जब अपने बच्चे हुए तो वो दो महीने के भीतर ही जो आते हैं काम करने के लिए दाई वगैरह, तो उन्होंने किसी दाई वगैरह को नहीं रखा और वह अपना अपने बच्चों की देखभाल स्वयं करते थे। उनका मानना था कि बच्चों के जो विकास है उनके के लिए क्या है, माँ बाप का प्यार और उसकी देखभाल बहुत ज़रूरी होती है बच्चों के विकास के लिए। वे माँ की तरह बच्चों की देखभाल करते थे, खिला पिलाकर और बहला सकते थे। एक बार दक्षिण अफ्रीका में जेल से छूटने के बाद लौटने पर उन्होंने देखा कि वे अपनी माँ की तरह बच्चों की देखभाल करते थे, खिला पिला और बहला भी सकते थे। एक बार दक्षिण अफ्रीका में जेल से छूटने के बाद घर लौटने पर उन्होंने देखा कि उनके मित्र की पत्नी श्रीमती पोलक बहुत ही दुबली और कमज़ोर हो गई है। उनका बच्चा उनका दूध पीना छोड़ता नहीं था और वह उसका दूध छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। बच्चा उन्हें चैन नहीं लेने देता था और रो रो कर उन्हें जगाए रखता था। तो एक बार क्या हुआ तो कि जब वो वहाँ पर दक्षिण अफ्रीका में जेल से छूटे और वहाँ से लौटने के बाद उन्होंने देखा कि उनकी जो मित्र है श्रीमती, मित्र की जो पत्नी थी श्रीमती पोलक, तो बहुत कमज़ोर हो गई थी बेचारी की क्यों हो गई थी, तो उसका बच्चा अपनी मम्मी का दूध पीना नहीं छोड़ता था और वो बहुत कोशिश कर रही थी लेकिन वो नहीं छोड़ रहा था, है ना। और वो कभी भी रोज तो हमेशा क्या करता था, रोता रहता था और उसे जगाए रखता था, रात को भी सोने नहीं देता था। तो गांधी जी जिस दिन लौटे उसी रात से उन्होंने बच्चे की देखभाल का काम अपने हाथों ले लिया। जिस दिन गांधी जी वहाँ पे से लौटे जेल से तो उन्होंने कहा कि इस बच्चे की देखभाल अब मैं करूँगा। सारे दिन बड़ी मेहनत करने भाषाओं सॉरी सभाओं में भाषण देने के बाद चार मील पैदल चलकर गांधी कभी कभी रात को एक बजे पहुँचते थे और बच्चे को मात सॉरी बच्चे को श्रीमती पोलक के बिस्तर से उठाकर अपने बिस्तर पर लेटा लेते थे। और क्या करते थे गांधी जी, क्या करते थे, कई बार ऐसा होता था, बहुत बिजी शेड्यूल होता था गांधी जी का, कई जगह सभाओं में भाषण देने का काम होता था। तो क्या करते थे, कई बार चार मील पैदल चलने के बाद भी वो क्या था, रात को एक बजे पहुँचते थे। तो वो क्या करते थे, जो उनकी जो मित्र थी, सॉरी मित्र की जो पत्नी थी, उनके बच्चे को उठाकर वो अपने बिस्तर पर ले आया करते थे। वह वह चारपाई के पास एक बर्तन में पानी भरकर रख लेते थे और वो क्या करते थे, अपनी चारपाई के पास वो क्या करते थे, एक पानी का बर्तन भर के रख लिया करते थे।
यदि बच्चे को प्यास लगे तो उसे पिला देते थे। तो वो क्या करते थे, अपने बिस्तर के बगल में पानी रखते थे और उसको यदि बच्चे को प्यास लगे, भूख लगे तो थोड़ा सा पानी उसको पिला दिया करते थे। लेकिन इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी और वो बच्चे को इसकी ज़रूरत पड़ती नहीं थी। बच्चा कभी नहीं रोता था और उनकी चारपाई पर रात भर आराम से सोता रहता था। और बच्चा क्या था, उसको गांधी जी को कभी भी इस चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ी और बच्चा गांधी जी के साथ आराम से रात भर सोया रहता था। एक पखवाड़े तक माँ से अलग सुलाने के बाद बच्चे ने माँ का दूध छोड़ दिया। जब गांधी जी रोज़ उसको अपने साथ लेके जाते थे तो वहाँ सो जाता था और उसने कई कई दिनों तक इस तरह से चलता रहा तो उस बच्चे ने अपनी मम्मी का दूध पीना छोड़ दिया। गांधी अपने से बड़ों का बड़ा आदर करते थे। दक्षिण अफ्रीका में गोखले गांधी के साथ ठहरे हुए थे। उस समय गांधी ने अपने दुपट्टे पर स्त्री की और वह उनका बिस्तर ठीक करते थे, उनको भोज उनको भोजन परोसते थे और उन, उनके पैर दबाने को भी तैयार रहते थे। तो एक बार क्या गांधी जी क्या करते थे, अपने से बड़ों का बहुत आदर क्या करते थे। और तो दक्षिण अफ्रीका में गोखले जी गांधी जी के साथ ठहरे हुए थे। तो उस समय गांधी जी ने उनके दुपट्टे में स्त्री करी और उनको स्त्री मतलब प्रेस करना ना, प्रेस करी और उनके बिस्तर को ठीक करते थे, उन्हें भोजन खिलाते थे और उनके पैर दबाने को भी वो तैयार रहते थे। गोखले बहुत मना करते थे लेकिन गांधी जी नहीं मानते थे और वो मना करते थे कि भाई आप मत करो, तो लेकिन गांधी जी उनकी सेवा में लगे रहते थे। महात्मा कहलाने से बहुत पहले एक बार दक्षिण अफ्रीका से भारत आने पर गांधी कांग्रेस के अधिवेशन में गए। वहाँ उन्होंने गंदे पाखाने साफ किए और उसके बाद उन्होंने एक बड़े कांग्रेसी नेता से पूछा, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? तो एक बार क्या हुआ कि गांधी जी कहाँ गए, मतलब महात्मा कहलाने से, मतलब महात्मा गांधी कहलाने से पहले वो एक बार का दक्षिण अफ्रीका में थे और वहाँ पर उन्होंने आने पर गांधी जी कांग्रेस के कोई बड़ा अधिवेशन चला होगा वहाँ पर गए थे और वहाँ पर जो पखाने में टॉयलेट जो होती है ना, लैट्रिन, वहाँ पर उन्होंने लैट्रिन तक साफ़ करी, है ना, सबकी टॉयलेट साफ़ करी, लैट्रिन साफ़ करी। और एक बड़े कांग्रेसी नेता से भी उन्होंने पूछा था कि क्या मैं आपकी सेवा कर सकता हूँ? नेता ने कहा, मेरे पास बहुत से पत्र इकट्ठे हो गए हैं जिनका जवाब देना है, मेरे पास कोई का, कारकुन नहीं है जिससे यह काम दूँ। तो उन्होंने कहा, तो नेता से पूछा उन्होंने कि क्या क्या मैं आपकी कोई सेवा कर सकता हूँ? तो उन्होंने कहा कि मेरे पास क्या हो गया, बहुत सारे पत्र इकट्ठे हो गए हैं, तो आप ऐसा करो कि इन पत्रों के जगह क्या जवाब आप लिख दो, क्योंकि मेरे पास कोई भी कारकुन मतलब जो पत्र लिखने वाला होता है ना वो नहीं है, कोई कार्यकर्ता नहीं है जिससे कि यह मैं काम दे दूँ। क्या तुम यह काम करने को तैयार हो? तो उन्होंने उनसे बोला कि आप इस काम को करने के लिए तैयार हो? तो गांधी ने कहा, ज़रूर, मैं ऐसा कोई काम भी करने को तैयार हूँ जो मेरी सामर्थ्य से बाहर ना हो। उसने कहा ऐसा कोई भी काम हो दे सकते हो आप मुझे जो मेरे सामर्थ्य से बाहर ना हो, मैं सभी काम कर सकता हूँ। यह काम उन्होंने थोड़े ही समय में समाप्त कर डाला और इसके बाद उन्होंने उन नेता की कमीज़ में बटन आदि लगाने और उनकी अन्य सेवा का काम भी खुशी से किया। यहाँ तक कि उन्होंने उनके कमीज़ में क्या करा, बटन लगाने का काम और जो अन्य सेवाएँ थी उनको खुशी से उन्होंने पूरा किया।
जब कभी आश्रम में किसी सहायक को रखने की आवश्यकता होती, तब गांधी जी किसी हरिजन को रखने का आग्रह करते। उनका कहना था, नौकरों को हमें वेतन भोगी। तो उन्होंने क्या कहते थे, कोई भी यदि किसी को लगता था कि किसी में आपके आश्रम में किसी को रखना था, किसी काम करने वाले को तो गांधी जी क्या करते थे, हरिजन मतलब जो हम लोग को नीची जात वाले बोलते हैं ना, उनको रखने का आग्रह करते थे। तो उनका कहना था, नौकरों को हम वेतन भोगी, है ना। तो लेकिन हरिजन शब्द क्या है, है ना, असंवैधानिक माना जाता है। हमें ऐसे जो शब्द हैं आपको हमें, लेकिन केवल उसने लेखक ने, लेखिका ने इसको बताने के लिए आपको बताया, लेकिन हम इस तरह के शब्दों का प्रयोग हमें आपस में बिल्कुल नहीं करना चाहिए, है ना, इसे व्यवहार में नहीं लाना चाहिए। लेकिन केवल उन्होंने बताने के लिए आपको यहाँ पर हरिजन शब्द का प्रयोग किया है, है ना। तो मजदूर नहीं बल्कि अपने भाइयों के समान मानना चाहिए। उन्होंने कहा कि मतलब उनको तुच्छ नहीं समझना चाहिए, अपने से नीच नहीं समझना चाहिए, लेकिन अपने बराबर का अपने भाई बंधु उन्हें समझना चाहिए। इसमें कुछ कठिनाई हो सकती है, कुछ चोरियाँ हो सकती हैं, फिर भी हमारी कोशिश सर्वथा निष्फल नहीं जाएगी। कई बार ऐसा होता है ना कि हम लोगों को बोला जाता है कि आप क्या करो, नौकरों को क्या करो, वेरीफाई करो, मतलब आपको पुलिस स्टेशन पे सब कुछ होना चाहिए। हो सकता है कि वो कैसा हो, चोर हो, हमें क्या पता उसके बारे में। तो उन्होंने कहा, गांधी जी ने बोला हो सकता है कि कुछ चोरी भी हो जाए, है ना, हमारी जो कोशिश है वो सर्वथा निष्फल नहीं होगी। मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि सभी कोई चोर हो या कोई चीज़ हो। तो उन्होंने कहा कि हमें उनको तुच्छ नहीं समझना चाहिए, ये कोशिश जो हम करेंगे वो सर्वथा कभी भी हमारी बेकार नहीं जाएगी। एक बार होगा, दो बार होगा, ऐसे तो नहीं हो सकता सभी व्यक्ति इस तरह के निकले। तो उन्होंने कहा कि ये जो हमारी कोशिश कोशिश है वो कभी भी निष्फल नहीं जाएगी। उन्हें मालूम उन्हें यह मालूम ही नहीं था कि किसी को नौकर की भांति कैसे रखें। तो उन्हें ये भी नहीं मालूम था कि किसी को नौकर की भांति हम किस तरह से रखें। मतलब वो अपना काम स्वयं करते थे, उन्हें कोई काम छोटा बड़ा नहीं लगता था। उनका कहना था कि हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए, कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता है। एक बार भारत की जेल में उनके कई साथी कैदियों को उनकी सेवा टहल का काम सौंपा गया। एक बार आदमी उनके फल धोता या काटता, दूसरा बकरियों को दुहाता, तीसरा उनके निजी नौकर की तरह काम करता और चौथा उनके पखाने की सफाई करता था। एक ब्राह्मण कैदी उनके बर्तन धोता था और दो गोरे यूरोपियन प्रतिदिन उनकी चारपाई को बाहर निकालते थे। तो उन्हें ये नहीं मालूम था कि नौकर किस तरह से काम करते हैं। तो उन्होंने जेल में जब रहे वो तो उनकी से, सेवा के लिए भी वहाँ पर काफ़ी लोगों को, कोई फल काटता था, कोई बकरी को दुहाता था, कोई उनके काम करता था, मतलब कपड़े धोता था, कोई लैट्रिन साफ करता था, है ना, कोई उनके खाने बर्तन धोता था, कोई उनकी चारपाई बाहर निकालता था। गांधी ने देखा कि इंग्लैंड में ऊँचे घरानों में घरेलू काम नौकरों को परिवार का आदमी माना जाता था। एक बार एक अंग्रेज के घर से विदा लेते समय उन्होंने यह देखा कि देखकर खुशी हुई कि घर घरेलू नौकरों को उनके परिचय तो घरानों तो जो नौकर थे आदमी माना जाता, तो उन्होंने कहा कि वो नौकरों की तरह ट्रीट नहीं करते थे। एक बार एक अंग्रेज के घर से विदा लेते समय उन्होंने उन्हें यह देखकर खुशी हुई कि घरेलू नौकर को उनके उनके परिचय परिचय नौकरों की तरह नहीं बल्कि परिवार के सदस्यों के समान कराया गया। तो गांधी जी ने देखा कि इंग्लैंड के जो अच्छे अच्छे घरों के लोग थे, तो जो वहाँ के जो नौकर थे उनका परिचय उन्होंने अपने ऐसे नहीं कराया कि ये नौकर है हमारा, मतलब एक सदस्य की तरह, परिवार के सदस्य की तरह उनका परिचय कराया। उन्हें बहुत ज़्यादा खुशी हुई ये चीज़ देखकर कि यहाँ पर कम से कम नौकरों को नौकर नहीं समझा जाता।
एक बार एक भारतीय सज्जन के यहाँ काफ़ी दिनों तक ठहरने के बाद गांधी जब चलने लगे तब उनके घर के नौकरों से उन्होंने विदा ली और कहा, मैं कभी किसी सॉरी मैं कभी किसी को अपना नौकर नहीं समझता, उसे भाई या बहन ही मान, माना है और आप लोगों को भी मैं अपना भाई समझता हूँ। आपने मेरे जो सेवा की उसका प्रति सॉरी प्रतिदान देने की सामर्थ्य मुझमें नहीं है, इसलिए ईश्वर आपको आपको इसका पूरा फल देंगे। तो एक बार किसी भारतीय के यहाँ ठहरे होंगे गांधी जी, है ना, काफ़ी दिनों ठहरने के बाद जब वो चलने लगे तो उसके घर के जो नौकर थे उनसे उनसे विदा ली गांधी जी ने, है ना, और उन्होंने जाकर कहा कि मैं कभी भी किसी को नौकर नहीं समझता हूँ, आप मेरे किस तरह हो, आप मेरे भाई बहन के समान हो, है ना, और आप लोगों की मैं अपना भाई समझता हूँ, बहन समझता हूँ। आपने जो मेरी सेवा की है उसका प्रतिदान मतलब आपको कुछ भी देने के लिए, मतलब जो पैसे पूसे देने की जो सामर्थ्य है मेरे में नहीं है, मतलब मैं आपको उसका फल नहीं दे सकता हूँ कुछ भी कि आपको दे सकूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ईश्वर आपका पूरा फल इसको आप लोगों को दो, जो आपने मेरी सेवा करी, मेरी तरफ ध्यान रखा, उसका फल आपको भगवान अवश्य दे। ठीक है, ये आपका पाठ था, आप इसे पढ़ेंगे और इसके शब्दार्थ और कठिन शब्द अपनी कॉपी में करेंगे। धन्यवाद।